नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका Vishal Sharma यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं एक खास टॉपिक जो है दोस्तों photo se vashikaran kaise kare, किसी की photo se vash me kaise किया जाता है, photo se Kisi ko vash me kaise करें। अगर आप भी जानना चाहते हैं ये उपाय तो आज हमारी इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं आज आपको वो तरीका बता रहा हूँ जिसके जानने के बाद किसी भी इंसान को आप मात्र पाँच मिनट के अंदर उसे वशीभूत कर सकते हैं। यदि आप किसी को अपने वश में करना चाहते हो तो आप vashikaran करना जानिए। किसी को अपने इशारों पे चलाना चाहते हैं तो vashikaran का सही प्रयोग आना चाहिए। ये तो vashikaran के प्रयोग टोटकों से सदियों से चलते आ रहे हैं, इसका प्रयोग आज भी लोग कर रहे हैं। लेकिन यदि आपको सही जानकारी ना हो तो आपको खुद से किसी भी vashikaran के तरीके किसी को वश में करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। vashikaran एक पावरफुल तरीका है जिसे आप किसी को भी वश में कर सकते हैं, लेकिन यदि आपके vashikaran के प्रयोग में ऊंच नीच हुई, गलती हुई तो यह आप पर भारी पड़ सकता है। इसलिए आप इस vashikaran का करने का तरीका मैं बताने वाला हूं, इसे सही तरीके के साथ कीजिएगा जिसके द्वारा आप किसी भी इंसान को वशीभूत कर सकते हैं। यह बहुत पावरफुल टोटका है जिसे आप आसानी से पुरुष हो, महिला हो, लड़का हो या लड़की, शादीशुदा स्त्री हो, पुरुष हो, किसी को भी वश में किया जा सकता है। आज हम आपको photo se vashikaran kaise karte hain इसकी पूरी जानकारी हिंदी में बता रहे हैं। तो दोस्तों इसे बहुत ध्यान से सुनिएगा, इसके बाद photo se vashikaran मंत्र का प्रयोग करें। तो आइए इस विधि को जानते हैं। दोस्तों vashikaran की दुनिया में अनेकों vashikaran यंत्र तंत्र तरीके हैं जिसे आसानी से किया भी जाता है, लेकिन सबसे फेमस जो होता है वह photo se vashikaran. Photo se vashikaran का प्रयोग क्या है, किस प्रकार से किया जाता है, चलिए एक नज़र इस पर भी डालते हैं। यह है दोस्तों तस्वीर या photo se vashikaran करना बहुत आसान है। आप घर बैठे फ्री टाइम में photo se vashikaran कर सकते हैं। इस vashikaran totke को दोस्तों photo se vashikaran का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि केवल एक फ़ोटो की गरज होगी जिससे आपको vashikaran करेंगे और आप घर बैठे इसका फ़ायदा भी उठा पाएंगे किसी भी इंसान को अपने इशारों पर चलाने के लिए। तो इसकी पूरी विधि बता रहा हूँ दोस्तों। इसका तरीका है, आप शुक्रवार के दिन छः बजे के करीब दोस्तों या बारह बजे के बाद कोई एक समय निश्चित कर अपने घर में अकेले हों, तब दोस्तों अपनी क्रिया करनी है। आपको photo se vashikaran करने के लिए ज़रूरत होगी दोस्तों उस फोटो की, उस व्यक्ति की फ़ोटो लेनी है और सफ़ेद रंग के कपड़े की ज़रूरत होगी। तस्वीर से vashikaran मंत्र भी ज़रूरी होता है। तो दोस्तों जिसका जाप करने से आप किसी को भी वश में कर सकते हैं। Photo se vashikaran करने का मंत्र आज हम आपको बताएंगे, इसका उपचार करने से आप घर बैठे किसी को भी काबू में कर लेंगे। तो photo se vashikaran मंत्र है दोस्तों जो मैं आपको बता रहा हूँ, ओम ह्रीम क्रीम, उस व्यक्ति का नाम बोले जिसको वश में करना है, वश्य मनाए हूँ, ये मंत्र बोलना है। जब आप एकांत में घर पर अकेले हों तो सफ़ेद रंग के कपड़े में बैठ जाना है और सामने जिस व्यक्ति को वश में करना है उसकी फ़ोटो रखनी है और ध्यान से फ़ोटो की तरफ सीधी आंखें डालते हुए, बिल्कुल आंखों में आंखें डालते हुए अपने मंत्र बोलना है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आंखों में आंखें डालते हुए अपनी क्रिया करनी है, ये ध्यान रहे, कोई भी मिस कार्य नहीं होना चाहिए आपका। और मंत्र बोलेंगे 108 बार, ऐसा नियंत्रण 3 दिन करना होगा। ध्यान रहे, सावधानी से इस मंत्र को बोलना चाहिए और इस प्रयोग को बिल्कुल आप फ्री माइंड के साथ कीजिए, किसी भी आप दोस्तों टेंशन में ना रहें। इस चीज़ करते समय चीज़ का ध्यान रखना है। बस यही क्रिया है दोस्तों। 4 दिन तक इस क्रिया करने के बाद photo से उस इंसान को वशीभूत कर लेंगे और कोई भी इंसान हो आपके इशारों पर चलने के लिए मजबूर होगा। तो मैं उम्मीद करूंगा यह वीडियो आपको पसंद आई भी होगी दोस्तों। और साथ में अगर कोई अन्य जानकारी चाहिए हो तो आप हमारे दिए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। तो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया है दोस्तों, इस नंबर पर कॉल किया जा सकता है। और साथ में दोस्तों वीडियो पसंद आई लाइक शेयर करना, चैनल सब्सक्राइब करना।